हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल पे। किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ बेल बटन दबा दीजिए ताकि आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अपना यूजुअल डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, किसी भी स्टॉक के खरीदने बेचने की सलाह नहीं, सिर्फ एजुकेशन, इन्फॉर्मेशन और नॉलेज शेयरिंग है। तो चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो अब शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ ITC से रिलेटेड बातचीत होने वाली है। जो जो अपडेट्स हैं ITC में, काफ़ी सारे अपडेट्स हैं, वो सभी आप लोगों के लिए यहाँ पे हैं। ये देखिए लेटर 13 जुलाई का है और यहाँ पे दोस्तों काफ़ी लोगों ने कमेंट किया है कि उन्हें डिविडेंड नहीं मिला है। तो डिविडेंड के लिए दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, ये इंटरिम डिविडेंड नहीं, फाइनल डिविडेंड है। और फाइनल डिविडेंड के लिए चाहिए होती है एजीएम का अप्रूवल, और एजीएम दोस्तों है कंपनी की 11 अगस्त 2021 को। तो यहाँ पे अप्रूवल मिलने के बाद डिविडेंड रिलीज़ होगा, तो 11 अगस्त के बाद ही आपको मिलेगा, उसके जो भी अराउंड 10-15 डेज जो भी रहेगा उसके बाद। तो इससे पहले आपको डिविडेंड डेफिनेटली नहीं मिल सकता है क्योंकि इंटरिम डिविडेंड नहीं, फाइनल डिविडेंड है। चाहे ये एक्स डेट, रिकॉर्ड डेट सब निकल गई हो, लेकिन फाइनल अप्रूवल एजीएम का होता है, एनुअल जनरल मीटिंग का, और उसके बाद ही यहाँ पे आपको डिविडेंड मिलेगा। तो ये है नंबर वन पॉइंट। और दूसरा दोस्तों यहाँ पे जो क्वार्टर वन के रिजल्ट्स हैं वो डिक्लेयर होंगे 24 जुलाई 2021 को। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग बुलाई गई है सैटरडे 24 जुलाई 2021 को। तो इसका इम्पैक्ट जो आएगा वो मंडे को आएगा क्योंकि Saturday Sunday of course stock market बंद है। तो मार्केट की एक्सपेक्टेशन यहाँ पे जो है ITC के FMCG बिजनेस से काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग है, सिगरेट बिजनेस से भी, होटल इंडस्ट्री डेफिनेटली म्यूटेड रहेगी। और IT जो सेक्टर है ITC का, एक IT company भी है, छोटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी, और वहाँ पे ऑलरेडी ही अनाउंसमेंट की जा चुकी है जो मैनेजमेंट है कि प्रॉफिट काफ़ी अच्छा रहने वाला है। तो कुछ सेक्टर्स डेफिनेटली ITC के अच्छे कर रहे हैं, FMCG जिसमें सिगरेट के अलावा बाकी सभी जो प्रोडक्ट्स हैं कंपनी के, उसके अलावा Agri Business अच्छा है कंपनी का, कंपनी का IT sector अच्छा कर रहा है। होटल बिजनेस के अलावा बाकी सभी सेगमेंट्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। होटल में दोस्तों कंपनी ने अब एक नया प्रीमियम ब्रांड भी लॉन्च किया है और उस ब्रांड से वो अब एक्सपेंशन करने वाली है आगे की तरफ। और ITC का ये भी कहना है कि देखिए अर्बन रिकवरी में भी रिलेटिवली म्यूटेड यहाँ पे, और फर्स्ट वेव के बाद क्या हुआ था कि जो अर्बन सेंटर्स थे, मेट्रोस थे, ए सिटीज़ थी, वहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग एक कंजम्पशन ग्रोथ आया था। लेकिन इस बारी ऐसा नहीं है। इस बारी वैसे भी जो लॉकडाउन था वो सॉफ्ट था, इतना ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं था जो लास्ट टाइम था, और इसी वजह से यहाँ पे जो रिकवरी है वो भी रिलेटिवली वीक रहेगी क्योंकि इतना ज़्यादा कोई इम्पैक्ट ही नहीं है, तो डेफिनेटली तो रिकवरी की बातचीत यहाँ पे ज़्यादा है ही नहीं। तो इम्पैक्ट अगर ज़्यादा होता तो ही ज़्यादा रिकवरी आती, तो ये एक बातचीत है। और रूरल डिमांड जो है रॉबस्ट रहने की उम्मीद है, हालांकि इतनी नहीं रहेगी क्योंकि इस बारी जो सेकेंड वेव में रूरल इंडिया में भी काफ़ी इम्पैक्ट आया है, वो सब बातें डेफिनेटली यहाँ पे ITC के रिजल्ट्स से रिलेटेड हैं, तो वो आपको सब मालूम होना चाहिए और एक्सपेक्टेशन आपको अपनी उस हिसाब से रखनी चाहिए। आज काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है ITC का शेयर, मार्केट में तेज़ी रही है, डिलीवरी भी काफ़ी अच्छी है, वॉल्यूम भी बहुत अच्छा रहा है ITC का। एक और जो काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है कि ITC ने एक लॉ सूट फाइल किया है 100 करोड़ का defamation suit against for some blog post. यहाँ पे एक जो है किसी ने ब्लॉगिंग की है और उसके अगेंस्ट ITC ने 100 करोड़ का डिफेमेशन लॉ सूट फाइल किया है। अब थोड़ी सी डिटेल यहाँ पे जो है वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो ये 100 करोड़ का एक डिफेमेशन है law suit against portfolio manager and blogger Manu Rishi Gupta and two senior officials of financial blog site Fin Medium यहाँ पे। और ये जो स्टोरी है मैजिक इल्यूशन इल्यूजन और जस्ट ट्रिकरी, ये story of ITC criticising the Kolkata headquarter company business decision alleging irregularities by the management and board of directors. तो ऐसा ITC का कहना है कि ये स्टोरी जो है उन्होंने छापी है ये बहुत ही गलत है और अगेंस्ट the facts है और इसीलिए ये 100 करोड़ रुपए का डिफेमेशन लॉ सूट फाइल किया है। ITC का ITC ने कहा है अपनी एप्लीकेशन में कि चाहे तो कोर्ट डिसाइड कर सकता है कि कितना यहाँ पे नुकसान हुआ है इस तरह के की जो रॉन्ग ब्लॉग पोस्ट है, क्योंकि ये सभी जो बातचीत लिखी गई है ब्लॉग में वो बिल्कुल भी सच नहीं है। तो अब देखना ये है कि अभी किस तरीके से सेटल होता है, क्योंकि ITC के सामने अब ये जो कंपनी है वो डेफिनेटली एक छोटी कंपनी है, तो लॉ सूट फाइल जो किया है ITC में, तो यहाँ पे अब किस तरीके का यहाँ सेटलमेंट होगा वो इंटरेस्टिंग बात रहेगी देखने के लिए। ITC ने अपने दोस्तों यहाँ पे जो डिटेल्स दी है उसमें लिखा है कि because of the article the company and its management have have suffered considerable distress, anguish and embarrassment. ऐसा ITC ने बोला है अपने लॉ सूट में कि जो उस आर्टिकल की वजह से बहुत ज़्यादा उन्हें एम्बेरसमेंट झेलनी पड़ी है और मैनेजमेंट डिस्ट्रेस में है, क्योंकि इस तरह के, के जो एलिगेशंस लगाए गए हैं कि कंपनी की बुक्स के बारे में बेसलेस एलिगेशन है और इनसाइडर ट्रेडिंग वगैरह के जो भी लगाए हैं तो वो एकदम बेसलेस है और उसकी वजह से काफ़ी डिस्ट्रेस ITC के मैनेजमेंट को सामना करना पड़ा है और इसीलिए उन्होंने ये हंड्रेड करोड़ का एक डिफेमेशन सूट फाइल किया है और कहा है कि ये जो ब्लॉग पोस्ट है ये false, mischievous and in some places facts were juxtaposed with innuendos and opinion in an attempt to sensational sensationalize the matter. यहाँ पे कहा है कि ये एक सेंसेशनल खबर बनाने के लिए फैक्ट्स को तोड़ मरोड़ के पेश किया गया है और ओपिनियन को फैक्ट्स के साथ मिक्स की करके बताया गया है और इसी वजह से यहाँ पे ये मैनेजमेंट को काफ़ी डिस्ट्रेस का सामना करना पड़ रहा है। और दोस्तों आपको बताना चाहूँगा इसी कंपनी ने यहाँ पे एक और आर्टिकल पब्लिश किया था काफ़ी टाइम पहले जिसका टाइटल था ten blunders one arrogant company millions of shareholders suffering. लेकिन तब ये आर्टिकल कंपनी ने इग्नोर कर दिया था, treating as a single errant instance. लेकिन उसी कंपनी ने अब दोबारा इस टाइप का आर्टिकल छापा है, तो अब उन्होंने मैनेजमेंट ने ये डिसाइड किया है कि इस कंपनी को आड़े हाथों लिया जाएगा और उन्होंने एक लीगल ऑप्शन इसको चूज़ किया है टू सेटल this matter. तो इंटरेस्टिंग रहने वाला है कि किस तरीके से ये सेटल होता है।
और एक और इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, ITC ने अब अपना इन्वेस्टमेंट इन ई कॉमर्स में काफ़ी तेज़ी दिखाई है। आपने पढ़ा ही होगा अभी ये आजकल में काफ़ी ये चर्चा में चल रहा है कि ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ITC अब अपना एक्सपैंड करेगी टू वेरियस अदर सिटीज़ और उसमें जो प्रोडक्ट्स ऑफर कर रही है, जो रेंज है प्रोडक्ट्स की, वो भी इंक्रीज़ की जाएगी। तो अब डेफिनेटली अब सारा काम जो है, जितना ज़्यादा काम हो सकता है कि सभी कंपनीज ऑनलाइन करना चाहती हैं और ITC ने भी वही रूट चूज़ चूज़ किया है, तो डेफिनेटली एक ये अच्छा रूट है और ऑफ कोर्स ये फ्यूचरिस्टिक है क्योंकि अब किराने स्टोर की बजाय अब बहुत से लोग अब ऑनलाइन ऑर्डर करने लगे हैं। Digitalization, e commerce is the next thing for any company, चाहे आप वो ग्रॉसरी बेच रहे हो या फिर आपका कोई और बिजनेस हो, हर एक लेवल पे डिजिटलाइजेशन होने लगा है। तो ये डेफिनेटली मैं समझता हूँ बहुत अच्छा मूव है और अगर इसे नेशनल लेवल पे एक्सपेंड किया जाए धीरे धीरे तो ये भी अमेज़ॉन नहीं तो लेकिन एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग ई कॉमर्स कंपनी बन सकती है। और एक और न्यूज़ है दोस्तों, अब ITC अपना टोबैको बिजनेस को डाइवर्सिफाई कर रही है। अब एक और जो न्यूज़ है दोस्तों वो ITC is diversifying into diversifying tobacco business into manufacturing of nicotine and nicotine salts. अब वो किस में यूज़ होता है वो देखिए यहाँ पे, देखिए ITC ने बताया है कि it's diversifying into nicotine and nicotine salts और ये प्राइमरीली एक्सपोर्ट के लिए होगा to US and European markets to capture the growing demand for nicotine based oral and vaping products there. Company ने ऐसा अपनी एनुअल रिपोर्ट में बताया है और एनुअल रिपोर्ट पब्लिश की जाती है before the annual general meeting के सभी शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट की जाती है। तो आप डेफिनेटली आपको एक कॉपी आइदर ईमेल पे या आजकल पता नहीं अब हार्ड कॉपी आती नहीं आती है बाई पोस्ट, लेकिन ईमेल पे तो सभी शेयर होल्डर्स को ये मिलती है, नहीं तो आप ये डाउनलोड भी कर सकते हैं B S E N S E की वेब वेबसाइट से। और यहाँ पे ITC का टारगेट 240 बताया है आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने। हालांकि आईसीआईसीआई डायरेक्ट तो ज़्यादातर सभी स्टॉक्स में बुलिश कॉल ही देता है, आ, लेकिन ऑफ कोर्स ITC के स्टॉक में वैल्यू तो है, अंडर वैल्यूड है ये स्टॉक, तो डेफिनेटली अब ये कब इसमें जो फुल वैल्यू रियलाइज़ होगी, स्टॉक मार्केट है, कहना बहुत मुश्किल है। हो सकता है करेक्शन आ जाए, हो सकता है कि ये इसमें पूरी वैल्यू रियलाइज भी हो जाए। आज काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिला, जैसा कि मैंने बताया आपको प्राइस और वैल्यूएशन के हिसाब से, प्राइस और वॉल्यूम दोनों अपवर्ड मूवमेंट थे, ओपन इंटरेस्ट में भी बिल्डअप है एफ एंड ओ के। तो दोस्तों ये था ITC के स्टॉक के बारे में। इस वीडियो को अब यहीं बंद करते हैं। पसंद आया तो लाइक करें, सभी के साथ शेयर करें और अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। Thank you once again friends.